Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में चट्टानों के बारे में जानेंगे कि ये कैसे बनते हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं। सो let us start. विभिन्न प्रकार के खनिजों के मिलने से चट्टानों का निर्माण होता है। चट्टान कई बार केवल एक ही खनिज द्वारा निर्मित होते हैं, लेकिन सामान्यतः यह दो या दो से अधिक खनिजों के मिश्रण से बनते हैं। पृथ्वी का संपूर्ण ऊपरी भाग लगभग 98% भाग आठ तत्वों से मिलकर बना है, जिसमें oxygen, silicon, aluminium, लोहा, calcium, sodium, potassium और magnesium आता है। बाकी शेष भाग hydrogen, phosphorus, manganese, sulphur, carbon, nickel और अन्य पदार्थों से बना है। आपको बता दूं कि चट्टानों के अध्ययन को PETROLOJI कहा जाता है। अब जानते हैं शैलों के प्रकार के बारे में। यह मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं: आग्नेय शैल, अवसादी शैल और रूपांतरित शैल। आग्नेय शैलों का निर्माण ज्वालामुखी से निकले magma से होता है। जब magma ठंडा होकर ठोस हो जाता है तब इस प्रकार की चट्टानों का निर्माण होता है। आग्नेय चट्टानों को प्राथमिक चट्टान भी कहते हैं। आग्नेय चट्टान परत रहित और जीवाश्म रहित होते हैं। इन चट्टानों में चुंबकीय लोहा, nickel, तांबा, सीसा, जस्ता, chromite, manganese, सोना तथा platinum जैसे बहुमूल्य खनिज पाए जाते हैं। आग्नेय चट्टानों को भी कई भागों में वर्गीकृत किया गया है, जिसमें उत्पत्ति के आधार पर और रासायनिक संरचना के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर आंतरिक चट्टान और बाह्य आग्नेय चट्टान आते हैं और रासायनिक संरचना के आधार पर अम्लीय और क्षारीय चट्टानें आती हैं। अब जानते हैं अवसादी चट्टानों के बारे में। इन चट्टानों की परतों के बीच अत्यधिक मात्रा में अवशेष दबे होते हैं, इसलिए इनमें जीवाश्म अत्यधिक मात्रा में पाए जाते हैं, जिसके कारण यहाँ खनिज तेल, प्राकृतिक गैस, कोयला के भंडार होने की संभावना सर्वाधिक रहती है और ये चट्टानें अपेक्षाकृत मुलायम होती हैं। अब जानते हैं रूपांतरित या कायांतरित चट्टानों के बारे में। अवसादी तथा आग्नेय चट्टानों पर अत्यधिक ताप व दाब तथा आयतन में परिवर्तन के कारण उनकी रासायनिक संरचना के साथ साथ उसकी मूल भौतिक विशेषताओं में भी परिवर्तन होता है। इस प्रक्रिया को कायांतरण या रूपांतरण कहते हैं तथा इस प्रक्रिया द्वारा निर्मित चट्टान को रूपांतरित या कायांतरित चट्टानें कहते हैं। इन चट्टानों को इनकी कठोरता, घनी धारीदार संरचना तथा गुथे हुए रवों के कारण जाना जाता है। तो ये थी चट्टानों से जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.